Hello everyone, welcome to Nimisha smart cooking. आज मैं लेके आई फराली केक की वीडियो लेके आई जो आप व्रत में भी खा सकते हो। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। एकदम सिंपल और एकदम टेस्टी है केक, तो घर पे ज़रूर ट्राई करके देखना। तो इस तरह से मार्केट में आराम से फराली आटा मिल जाता है। सारे जो भी आप फराली आटा यूज़ करते सब मिक्स आता है इसका। तो इसे मैंने यूज़ करना, इसे आपको यूज़ करना है। तो एक बाउल ले लेंगे, उसके अंदर हमें दो टेबल स्पून दही ले लेंगे और वन थर्ड कप हमें दूध ले लेना है। सारी चीज़ें रूम टेम्परेचर का ही होना चाहिए। अगर आप केक बेक कर रहे हो तो आपको पता ही होगा, सारी चीज़ें रूम टेम्परेचर का ही लीजिएगा। और दो टेबल स्पून हमें सनफ्लावर ऑयल ही ऐड करना है, कोई भी और भी फ्लेवर वाला ऑयल आपको ऐड नहीं करना है। और दो टेबल स्पून हमें बटर ऐड कर लेंगे। इन सारी चीज़ को हमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बटर और ऑयल अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो अभी जो मैं आपसे बता रही हूँ तो उस माप से थ्री हंड्रेड ग्राम जितना केक बनेगा। तो मुझे तो 500 ग्राम जितना केक चाहिए था, फिर मैंने बना के देखा तो मुझे कम लग रहा था, फिर मैं फिर से मैंने एक्स्ट्रा केक मैंने बनाया था। तो उसका केक से हमें 750 ग्राम का जितना केक बनेगा, तो 250 ग्राम का मैंने अलग निकाल के छोटू सा एक केक बनाया था, एकदम बढ़िया और एकदम स्पंजी केक बना। तो चलिए मैंने थ्री फोर्थ कप मैंने जो हमारा फराली आटा था वो ले लिया था। फिर मैंने आधा कप पाउडर शुगर ऐड कर लिया था मैंने इसके अंदर। और उसके बाद में हमें दो टेबल स्पून हमें इसके अंदर मिल्क पाउडर ऐड कर लेना है, वन आधा टीस्पून हमें बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून हमें बेकिंग सोडा ऐड कर लेंगे। इन सारी चीज़ को अभी अच्छे से छान के हमें इसके अंदर मिक्स करना है। अब इसे इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ड्राई जैसा लग रहा है, कुछ भी ऐड करना नहीं है आपको, इतना इनफ है। तो आप कढ़ाई में या फिर पैन में या कर रहे हो या फिर माइक्रोवेव में कर रहे हो तो प्रीहीट करने के लिए रख लीजिएगा। मैंने ओवन को 180 डिग्री पे दस मिनट के लिए मैंने प्रीहीट करने के लिए रख लिया था। अब इसके बाद में हमें इलायची फ्लेवर का मैंने एसेंस भी ऐड कर लिया था। फिर मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा फ्लेवर कम आ रहा है, तो फिर दो इलायची को मैंने थोड़ा सा क्रश करके उसे भी ऐड कर लिया था। लेकिन बेक होने के बाद बहुत ही अच्छा इलायची का टेस्ट आ रहा था, इसलिए आपको जो भी आपके पास है कोई एक ही चीज़ ऐड कीजिएगा। और उसके बाद मैंने ड्राई फ्रूट्स को मैंने इस तरह से चॉप कर लिया, काजू बादाम पिस्ता ले लिया है, तो उसे भी तीन टेबल स्पून हमें इसके अंदर ऐड कर लेना है और उसे एक बार ही मिक्स कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं इस तरह थिक ही हमारा बैटर चाहिए, तो इस तरह से कर लेंगे। कोई स्पैचुला से नीचे से एकदम से मिक्स कर लीजिए ताकि कोई ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो मिक्स ना हुआ हो तो उसे भी अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो जिस केक टिन में हमें बेक करना है तो उसी में मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ। तो मुझे ऐसा लग रहा है, आपको भी लग रहा होगा कि ये बैटर थोड़ा कम है, तो मैं थोड़ा सा बिल्कुल फिर से मैं बैटर रेडी करूँगी। और जो एक्स्ट्रा कम कम पड़ रहा है तो उसे भी ऐड कर लिया मैंने इसके अंदर। उसके ऊपर से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे जो चॉप करके रखा था ना काजू बादाम पिस्ता, तो उसे हमें ऐड कर लेना है। और इसे 180 डिग्री पे आधे घंटे के लिए thirty to thirty five minute के लिए हम बेक कर लेंगे।
और जो छोटू सा एक बाकी का जो बैटर बच गया था, जो जो टू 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 फिफ्टी ग्राम का बना था वो, तो इस तरह से देख रहे हैं आप कितना मस्त एकदम बढ़िया बना है। तो जो छोटू केक था तो उसे आपको कट करके मैं दिखाती हूँ। देखने से आपको पता चल रहा होगा कितना सॉफ्ट और कितनी जालीदार बनी है हमारी ये केक। तो घर पे ज़रूर ट्राई करना, ट्राई करनी जैसी रेसिपी है, अच्छा लगेगा आपको। और कोई भी आपको पता है बता नहीं सके सकेगा कि ये फराली केक है। तो आप इसे व्रत में भी जो, जो जिन्होंने भी व्रत किया है वो सारे इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको आज मेरी रेसिपी कैसे लग रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छे लग रहे हो तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर क्या शेयर करना। जो भी नए फ्रेंड्स जुड़े हैं अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। और हाँ, बाजू में जो बेल आइकन है उसे क्लिक करना ना भूलिएगा, उसमें और वाला ऑप्शन क्लिक करना, तो ये मैं नई नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेगी। Bye friends.